कि यूद्रीज के लेर्णिंग प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है मेरा नाम पुस्प कुमार है और मैं उन्ति शिक्षा केंद्र खुरंपुर में अध्यापक हूं आज बच्चों हम आपको क्या करता हूं कि आप समझने का प्रियास करेंगे वह बच्चों सीखते हैं से फूटर में सबसे हमें पता होना चाहिए कि मैं यह नहीं है यह तो क्यों है तो सबसे पहले हम पैचान की बात करेंगे के कैसे पैचाने यह आपके प्रक्रफेक्ट का टिफ टैंस से तो हिंदी इस वाक्य के अर्त में से रहा होगा से रही होगी से रहे होंगे इत्यादी आए और काम का करना या होना पाया जाए उसे हम future perfect continuous tense कहते हैं तो जो हम translation करते हैं हिंदी से अंग्रेजी बनाते हैं वाक्यों की तो उसमें कौन सा फॉर्मूला अपलाई करते हैं जड़ा देखिए बच्चों फॉर्मूला है नंबर इक्विस सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्पिंग यांपर विल हैव भी और से रहाव भी लगती है वरक की फास्ट फॉर्म प्लस आई एंग्जी का परियोग करते हैं प्लस अबजेक्ट और से और प्लस प्लस और परियोग करते हैं यदि कोई काम निश्चित समय से हो रहा होता है तो उसके साथ हम सिंज का प्रियोग करते हैं जैसे सिंज मॉर्निंग शिंज नाइट सिंस 1 942 सन के साथ हम सिंस का परियोग करते हैं और 4 का परियोग कहां पर करते हैं 4 का परियोग हम जब करते हैं जब कोई क्या वाक्य एनिश्चित समय से हो रहा होता है तो वहां पर हम 4 का परियोग करते हैं जैसे 2 गंटे से 3 गंटे से 4 गंटे से जैसे मोहन दो गंटे से पढ़ रहा होगा अब मोहन दो गंटे से पढ़ रहा होगा बच्चो तो ये दो गंटे सुब़े के भी हो सकते हैं शाम की भी हो सकते हैं रात की भी हो सकते हैं निश्चित नहीं है जब कोई काम निश्चित नहीं होता तो उनके साथ हम और का प्रयोग करते हैं जब कोई काम निश्चित समय से हो रहा होता है तो उनके साथ थे सबसे बनाते हैं तो सब्सनेश में subject plus will help me या shall help me helping work का परियोग करते हैं plus वरप्ति वास फॉर्म plus I.N.G. का परियोग करते हैं plus object का परियोग करते हैं और plus since या 4 का परियोग करते हैं negative वाक्यों की बात करें तो नगारात्मर वाक्यों में होन subject plus will not have been या shall not have been का परियोग करते हैं और वरप्ति फॉर्स्ट वर्म के साथ आई एंजी का परियोग करते हैं plus object plus since या 4 का परियोग करते हैं interrogative sentences में हम सबसे पहले cell है वी cell और have been plus वरप्ति फॉर्स पॉर्स आई एंजी पला सब्जेक्ट का परियोग करते हैं और since वर फॉर्स परियोग करते हैं इसी प्रकार यदी विल करेगे तो विल का परियोग में हम सबसे पहले interrogative sentence में इसके बाद में सब्जेक्ट उसके बाद में सब्सक्राइब करते हैं पलास अब्जेक्ट और प्लस सिंचिया फॉर्स परियोग करते हैं तो एक्जामकल देखिए बच्चो जैसे वे सुबह से खेल रहे होंगे वे की अग्रेजी बच्चो दे होती है और दे के साथ helping work will have been का परियोग करेंगे तो playing they will have been playing since morning इसी प्रकार से मेर मैं दो घंटे से नहीं पढ़ रहां होंगा तो यह negative sentence है तो negative sentence हम कैसे बनाते हैं जारा देखिए आई सेल नोट हैव बीन लिदिंग पॉर्टू हम इसी प्रकार हम कर्शन माचक बनाते हैं क्या हम सुबह से नाच रहे होंगे तो सैल है helping work होगी सैल करता हम है तो हमके साथ भी सैल भी हैव बीन दान से और कब से सुबह से तो सुबह से निश्चित समय है इसलिए इसके साथ हम सिंस का परियोग करते हैं सिंस मौर्णी और इसके अतिरिक बच्चों और भी उदारन हो सकते हैं आप देखिए अभी हम आपको अन्य उदारन के माद्यम से और कहजापल देखकर के अच्छे देखिए अग्जामपल देखकर के अग्जामपल जैसे मोहन सुबह से स्कूल जा रहा होगा तो मोहन सब्जेक्ट है मोहन उसके बाद में हेल्पिंग वार तो हेल्पिंग वार विल्हाव बीन और जा रहा होगा जाने के अग्रेजी रचो गोव होती है और गोव के साथ हम आई एंजी लगाएंगे तो गोईंग हो जाएंगा मोहन विल्हाव बीन गोईंग अपसे सुबह से तो सुबह से निश्चित समय इसके लिए इसके साथ हम सिंस का परियोग करेंगे सिंस मॉर्णिंग इसी परकार इंटेरोगेटिव संकाइस बनाते हैं क्या राधा दो गड़ते से पूद रही होंगी पर्सेंग इंटेरोगेटिव संटैंज है इसके अंदर क्या करते हैं बच्चों हेल्पिंग वार्प को पहले लेता हैं तो क्या राधा विल्ट इस सब्जेक्ट राधा विल्ट राधा कूद रही होगी कूद ने के अगरेजी जंप होते हैं जंप के साथ आएज नगाएगे विल्ट राधा कि हैं यहां मिल रादा के हैं जंपिंग यहां पर देखता है हम सिंश लगाएं यह लगाएं यह दो गटे इसे दो गटे इसलिए इसके साथ हम और तू आवद नेगेटिव संटेज बनाते हैं तो नेगेटिव संटेज में रच्चों देखो वह है दो बजे से एक पत्र नहीं लिख रहा होगा तो वह है दो बजे से एक पत्र नहीं लिख रहा होगा तो वह है कि अंग्रेज जिवर्चों ही होती है ही विल हवी या से परियोग करते हैं तो ही विल ही विल नहीं वाला वाक्या है नकर आत्मा के तो नोट लगाएंगे ही विल नोट अ या वी विल नोट अ वी यह रूट की पर्सकार पोला है साइगेंगी तो लिखने का ताम हो रहा है तो ही विल नौट है वी राइटीं अब दो बज़े से तो दो बज़े से टाइम निश्चित है इसलिए यहां पर हम सिंज का प्रेयोग करेंगे तो बच्चों इस तरह से हम इसके बनाते हैं चाहाँ नेगेटिव हो चाहाँ इंटेरोगेटिव हो चाहाँ वह सिंपल वाक्य हो तो अभी आपने फ्यूचर परफेक्ट प्रटिवास टेंस पड़ा और मुझे पूर्ण आशा है कि आपको लिए टेंस अच्छे से समझ में आया होगा यदि इस विश्चे में आपके कुछ सवाल हैं तो आप वह हमसे कर सकते हैं ताकि हम आपको और अच्छे से बढ़ा सकें धन्यवाद्